आज की रेसिपी में हम किड्स फेवरेट छोटा वाला pinata cake बना के तैयार करेंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। चॉकलेट सेल बनाने के लिए पहले हम चॉकलेट को मेल्ट करेंगे। तो एक पतीले के ऊपर मैंने एक स्टैंड ले लिया है। अभी हम दो ग्लास पानी ले लेंगे पतीले में। डबल बॉयलर सिस्टम से हमको चॉकलेट को मेल्ट करना है। फ्लेम को अभी ऑन करेंगे और पानी को गर्म करेंगे। स्टैंड के ऊपर एक बाउल रखेंगे और बाउल के अंदर हम डार्क चॉकलेट के टुकड़ों को ले लेंगे। 100 ग्राम डार्क चॉकलेट को मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ। डार्क चॉकलेट के पीसेस को बीच बीच में मिलाते रहेंगे। पानी गर्म होके उसमें जो भाप आएगा, उसमें से चॉकलेट धीरे धीरे मेल्ट होता जाएगा। फिर भी चॉकलेट को प्रॉपरली मेल्ट होने के लिए 25 से 30 मिनट लगता है। चॉकलेट को गर्म करते हुए 30 मिनट हो चुका है, आप देख सकते हैं चॉकलेट भी अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुका है। तो अभी हम फ्लेम को बंद करेंगे। चॉकलेट की सेल बनाने के लिए मैं यहाँ एक सिलिकॉन का छोटा वाला मोल का यूज़ करूँगी। ये जो प्रोसेस में मैं बनाने जा रही हूँ pinata cake, सेम प्रोसेस में आप बड़ा वाला pinata cake भी बना सकते हो। तो ये जो फ्लावर शेप वाला चॉकलेट मोल है, उसके अंदर पहले हम चॉकलेट तीन टीस्पून ले लेंगे, उसको अच्छी तरीके से मोल के अंदर फैला देंगे। जब मोल के अंदर एक कोटिंग आ जाएगा, जो एक्स्ट्रा चॉकलेट है उसको हम निकाल देंगे। मोल की साइड में जो चॉकलेट लगी हुई है उसको हम स्पैचुला से निकाल देंगे। पाँच मिनट तक फ्रिज में अभी हम इसको रखेंगे। पाँच मिनट बाद मोल को फ्रिज से निकाल के और एक चॉकलेट का कोटिंग हम उसके ऊपर देंगे। साइड में एक्स्ट्रा चॉकलेट को क्लीन करके फिर से पाँच मिनट तक हम फ्रिज में रखेंगे। अभी हमारा चॉकलेट अच्छी तरीके से सेट हो चुका है तो अभी हम चॉकलेट को मोल से निकाल देंगे। सेम प्रोसेस में हम और एक चॉकलेट का सेल बना के तैयार। ये है 50 ग्राम वाइट चॉकलेट का पीसेस। वाइट चॉकलेट को एक माइक्रोवेव से बाउल या कप में ले लेंगे, उसको एक मिनट तक गर्म करके मेल्ट करेंगे। एक मिनट बाद चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो चुका है तो एक स्पून में इसको मिला देंगे। मैंने इसको माइक्रोवेव में मेल्ट किया हुआ है। आप चाहे तो जिस तरीके से हम ब्लैक वाला चॉकलेट को मेल्ट किए थे, उसी तरीके से गैस में भी आप इसको मेल्ट कर सकते हो। यह बटर पेपर से बनी हुई एक कोन, इसमें हम लिक्विड चॉकलेट को ऐड करेंगे।
कोन को ऊपर साइड से फोल्ड करेंगे। स्टफिंग के लिए मैंने लिया है क्रश्ड वैनिला केक, उसके साथ स्प्रिंकल्स, कुछ चॉकलेट बॉल्स गोल्डन कलर वाला, उसके साथ कॉफ़ी chocolates. अभी हम pinata cake को अरेंज करेंगे। एक प्लेट के ऊपर हाफ टी स्पून मेल्टेड चॉकलेट डालेंगे। उसमें हम चॉकलेट सेल को फिक्स करेंगे। फिर उसके अंदर स्टफिंग डालेंगे। आप अपने मनचाही chocolates या केक्स इसमें ऐड कर सकते हो। ड्राई फ्रूट्स भी इवन आप ऐड कर सकते हो अपने टेस्ट के हिसाब से। मेरे पास घर में जो सब अवेलेबल था उसको मैं यूज़ करते हुए इसका स्टफिंग डाल रही हूँ। स्टफिंग डालने के बाद मेल्टेड चॉकलेट साइड से हम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे ताकि ऊपर का जो हिस्सा बच गया है उसको हम फिक्स कर सकें। ऊपर वाला हिस्सा को रख के फ्रिज में हम एक से दो मिनट तक रखेंगे। वाइट चॉकलेट से अभी हम सजाएंगे pinata cake को। एक साइड से थोड़ा सा वाइट चॉकलेट ऐड करेंगे, उसके ऊपर स्प्रिंकल्स और उसके साथ गोल्डन बॉल्स। बीच में एक चेरी भी ऐड करेंगे। तो अभी हमारा pinata cake बनके तैयार है। अगर हम घर में बनाते हैं इसको तो अपनी मनचाही साइज में इसको बना सकते हैं और तरह-तरह की मोल्ड से तरह-तरह की डिजाइन बना सकते हैं। इसको बनाना बहुत ही आसान है और ये तो बच्चों का बड़ा ही फेवरेट चीज़ है। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। राइट साइड में जो बेल का आइकन है उसको ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहले पहुंच सके।